सभी को नमस्ते। krishi bharat चैनल में आपका बहुत स्वागत है। अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें ताकि आपको आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती है। आज जानते हैं गेहूं की फसल में ARMY CUTWORM के बारे में, इसका जीवन चक्र कैसा है, क्षति के लक्षण क्या है और इसके प्रबंधन के पहलू क्या है। इसका life cycle में फोर स्टेजेस होते हैं। फर्स्ट वन एग स्टेज। अंडे सुनहरे पीले रंग के होते हैं और समूह में रखे जाते हैं। फोर टू फाइव दिनों के बाद वे अंडे से निकलते हैं और लार्वा बन जाते हैं। लार्वा में टू काले भूरे और एक हल्की पुष्टि पट्टी होती है। प्यूपा भूरे रंग के होते हैं और वे मिट्टी में प्यूपा बनते हैं। वयस्क आकार में माध्यम होते हैं और इसके पंखों पर गहरे भूरे रंग के निशान के साथ भूरा पीला शरीर होता है। आइए देखें इसके नुकसान के लक्षण। लार्वा पत्तियों पर फीड करता है और फिर उन्हें नुकसान पहुंचाने के लिए ईयरहेड में चला जाता है। आंतरिक सामग्री का पूरी तरह से खा लिया जाती है और अंत में गंभीर फसल और उपज हानि देखी जा सकती है। आइए देखें कि इन्हें कैसे नियंत्रित किया जाए। इंसेक्टिसाइड्स जैसे कार्बरिल और पेरीमेथ्रिन को उपयोग करके हम इन ARMY CUTWORMS को नियंत्रित कर सकते हैं। ये सभी प्रोडक्ट्स krishi bharat ऐप में उपलब्ध है। यदि आप अभी भी इस ऐप को यूज़ नहीं कर रहे हैं तो इसे गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें और इसका उपयोग करना शुरू करें। आप लोगों को न्यू प्रोडक्ट्स की अपडेट्स मिलेंगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर करें। आप सभी को धन्यवाद।